नमस्ते मैं डॉक्टर धारा डायेट योगा है नायविदे चेनल में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपसे बात करूँगी कौन-कौन से योगा करके इम्मुनिटी यानकी रोग प्रतिकारक्समता बढ़ा सकते है सुख्सम व्यायाम 6 मिनिट तक करना है स्थूल व्यायाम 4 मिनिट तक आसन 12 मिनिट तक प्राणायाम 4 मिनिट तक और ध्यान एन मेडिटेशन 5 मिनिट तक करके आप इम्मुनिटी बढ़ा सकते है पस्त्री का प्राणायाम 100 बिध तक आप कर सकते हैं गपल भाती प्राणायाम 60-120 बिध तक करें नाडि सोधिन प्राणायां, alternate nostril breathing, अनुलंवीलों प्राणायां, सुर्य भिदन राइत nostril breathing, दाहिनी नसिकासे स्वास लेना, चंत्रे भिदन, बाय नसिकासे स्वास लेना, उझ्जही प्राणायं, प्रामरी प्राणायं, सीचु आसन, चायल्ड पोस, हलासन, प्लो पोस, सेत ब्रीज पोस, हुजंगासन, कोब्रा पोस, मत्सियासन, फीस पोस, धनुरासन, बो पोस, उर्दुए ताड़ासन, संतुलासन, रुक्सासन और ताड़ासन करके आप अपने इम्मुनिटी बढ़ा सकते हैं। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और सेर करके मुझे सपोर्ट कीजिए। थेंक यू, बाइ बाइ